Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मौर्योत्तर काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तर भाग टू पढ़ेंगे। इससे पहले वाले वीडियोज में हमने ट्वेंटी क्वेश्चन पढ़े थे, वो भी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं मौर्योत्तर काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तर। ये वीडियो देखने से पहले आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण परीक्षाओं में आने वाले प्रश्नों के बारे में जानकारी प्राप्त हो सके। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं मौर्योत्तर काल से संबंधित प्रश्न एवं उत्तर। किस अभिलेख से पता चलता है कि रुद्रदामा की पुत्री का विवाह शिव श्री शातकर्णी से हुआ था? वह आपका कन्हेरी अभिलेख से पता चलता है कि शिवश्री शातकर्णी ने रुद्रदामा की पुत्री से वैवाहिक संबंध स्थापित किया था, कन्हेरी अभिलेख। ठीक है, सातवाहन वंश में महानतम शासक कौन थे? गौतमी पुत्र यज्ञश्री शातकर्णी एवं वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी। किस सातवाहन शासक ने दो बार अश्वमेध यज्ञ किया? सातकर्णी प्रथम ने। सातवाहन काल में प्रशासन में भाग लेने वाली महिला या महिलाएं कौन कौन थी? नागनिका सातकर्णी प्रथम की पत्नी थी। सातकर्णी प्रथम की मृत्यु के बाद नागनिका ने अपने अवयस्क पुत्रों को प्रशासन में संरक्षण दिया। गौतमी बलश्री ने अपने पुत्र के साथ मिलकर प्रशासन संभाला। तो नागनिका और गौतमी बलश्री ने प्रशासन में भाग लिया था। ठीक है, सातवाहन शासक किस धर्म के अनुयायी थे? ब्राह्मण धर्म के। पुराणों के अनुसार सातवाहनों ने शासन किया 300 वर्षों तक। भारत में भूमिदान की प्रथा प्रारंभ हुई सातवाहन युग में। सातवाहनों की राजकीय भाषा थी प्राकृत। गाथा सप्तशती की रचना किसने की? हाल ने। सातवाहन शासक किस वर्ण के थे? ब्राह्मण वर्ण के। सातवाहन वंश के किस नरेश या नरेशों ने सिक्कों पर दो पतवारों वाले जहाज के चित्र मिलते हैं? गौतमी पुत्र सातकर्णी, वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है एग्जाम्स में, तो ध्यान से देखिएगा। सातवाहन वंश के किस नरेश ने के सिक्कों पर दो पतवारों वाले जहाज के चित्र मिलते हैं? गौतमी पुत्र सातकर्णी एवं वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी। नासिक प्रशस्ति से पता चलता है कि अक्स राजा के घोड़ों ने तीन समुद्र का जल पिया। यहाँ अक्स किस का सूचक है? वह गौतमी पुत्र यज्ञ सातकर्णी। गौतमी पुत्र यज्ञ सातकर्णी। नासिक प्रशस्ति से पता चलता है कि गौतमी पुत्र के वाहनों अर्थात अश्वों ने तीन समुद्रों का जल पिया था। तीन समुद्र तोय पीत वाहन। ठीक है, स्वप्न वासवदत्ता नाटक का लेखक कौन है? तो स्वप्न वासवदत्ता नामक नाटक का लेखक भास है।
दक्षिण भारत का सबसे मशहूर चैत्य है कार्ले। सबसे पुराने ईंट के बने हिंदू मंदिर मिले हैं नागार्जुन कोंडा से। मौर्यों के पश्चात एवं गुप्तों के पूर्व किस राजवंशों का साम्राज्य क्षेत्र अत्यधिक विस्तृत था? कुषाण एवं सातवाहनों का। किस वंश के शासकों ने देवपुत्र उपाधि धारण की? कुषाणों ने। मौर्योत्तर काल का सबसे उज्जवल पक्ष है व्यापार एवं वाणिज्य के क्षेत्र में अत्यधिक प्रगति। गंधिकों वाले सिक्कों का प्रचलन था कौशाम्बी में। किस कुषाण शासक की एकमात्र चांदी की मुद्रा प्राप्त हुई है? विम कडफिसस की। कुजुल कडफिसस ने किस धातु के सिक्के चलाए? तांबा। किस कुषाण शासक के सिक्कों पर अधिक देवी देवताओं का चित्र उत्कीर्ण है? हुविष्क के सिक्कों पर। गांधार शैली के विषय में क्या सत्य है? इस शैली का जन्म कुषाण काल में हुआ। निर्माण का ढंग यूनानी है। इस शैली की विषय वस्तु बौद्ध परंपरा है। बुद्ध का मुख ग्रीक देवता अपोलो से मिलता जुलता है। ये गांधार शैली की विशेषताएं थी। अजंता की गुफा संख्या नौ एवं दस का निर्माण हुआ शुंग सातवाहन काल में। बैक्ट्रिया जो प्रारंभिक काल में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार तंत्र का मूल क्षेत्र था, आज के निम्नलिखित में से किस देश में स्थित था? अफगानिस्तान में। मातृदेवी उमा का नाम किसके सिक्कों पर मिलता है? कुषाण शासक हुविष्क की मुद्रा पर मातृदेवी उमा का चित्रांकन मिलता है। उमा के हाथ में कमल अथवा समृद्धि शंख दिखाया गया है। ठीक है। वे कुषाण राजा कौन थे जिनके सिक्कों पर शिव, नंदी अथवा शिव का कोई आयुध अंकित है? वे थे हुविष्क, कनिष्क प्रथम और विमा कडफिसस। सातवाहन युग का महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र प्रतिष्ठान किस नदी के तट पर स्थित था? गोदावरी नदी के तट पर। तो इस वीडियो में हमने काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानकारी प्राप्त की। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही हम आगे भी आपको और भी महत्वपूर्ण प्रश्न बताते रहेंगे, तो बने रहें यूट्यूब चैनल india olddays पे।